फैमिली ने बताया कि आज तक कोई भेदभाव नहीं हुआ है। आप खुद स्टेटमेंट लिखा हुआ है, आपने देखा होगा। जब परिवार एक्सेप्ट कर रहा कि आज तक नहीं हुआ तो इस बार होने का कारण ज़रूर कुछ और रहा होगा, वो इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है। आज का मुद्दा बेसिकली है तो एक, लेकिन उसमें दो तीन ऐसे एंगल हैं जिसको आपको नोटिस करना चाहिए, स्पेसिफिकली इस तरीके से देखना चाहिए कि कैसे जब आप नैरेटिव बनाना चाहते हैं, देश में ऑलरेडी इतने बड़े बड़े मुद्दे चल रहे हैं, कोरोना चल रहा है, दिल्ली में लगातार कितने अर्थक्वेक आ चुके हैं, बहुत ऐसी चीज़ें हो चुकी हैं जिसमें 2020 में लोग ये सोच रहे हैं कि ये साल कभी आता ही ना तो अच्छा था, या फिर आया तो जल्दी से चला जाता। लेकिन फिर हमारे समाज में ऐसे लोग भी हैं जो अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठाते हैं और एक नया नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश करते हैं और देश में डिस्ट्रेस पैदा करते हैं। ये रिपोर्ट मैं स्पेसिफिकली the Quint की दिखाना चाहता हूँ और उनसे मेरा डायरेक्ट सवाल है और कुछ एलिगेशंस हैं, और रिपोर्ट में पढ़ के सुनाऊंगा। जो चीज़ हुई है वो गलत हुई है, लेकिन एक मुद्दे का एक एंगल और आप समझने की कोशिश करिए, तीनों डायमेंशन जानने की कोशिश करिए। तो quint ने ये रिपोर्ट अपनी पब्लिश की अपनी वेबसाइट पे और ये लिखा, 9 जून की ही रिपोर्ट है, घटना 6 जून को हुई थी। घटना में होराम चौहान ने vikas को गोली मार दी रात के बारह साढ़े बारह बजे के आसपास 6 तारीख को। विवाद हुआ था एक हफ्ते पहले। विवाद ये था कि 31 मई को आ, फैमिली का कहना है कि उसको मंदिर में जाने से रोका गया और जब वो विरोध कर रहा था तो उसको जात से रिलेटेड, कास्ट से रिलेटेड उसको गालियाँ दी गई, उसको जलील किया गया और थ्रश किया गया, धक्का उक्का दिया गया, थोड़ा बहुत मारपीट हुई होगी, ये कहा गया फैमिली के द्वारा। और उसके बाद जब उसके कास्ट के लोगों ने, vikas के कास्ट के लोगों ने, ऐसा quint का कहना, अब देखो हर जगह ये मेंशन कर रहा है, आप धीरे धीरे और चीज़ें नोटिस करते जाइए और एंड में अपना कंक्लूजन निकालिएगा। और मैं ये आप पे ही छोड़ रहा हूँ कि क्या कंक्लूजन आप समझ रहे हैं ये सब तीसरा एंगल देख के। तो उस वक्त होराम चौहान चला जाता है बाहर। रिपोर्ट का कहना है quint की कि उसके बाद वो छः तारीख को आता है और रात को गोली मार देता है अचानक से और फिर वहाँ से भाग जाता है। कई लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है और जो भी कास्ट से रिलेटेड, जो भी ट्राइबल शेड्यूल एक्ट जितने भी हैं उसके तहत धाराएं लगी हैं, कई लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। quint ने ये चीज़ भी मेंशन की है, खैर ये तो बहुत अच्छी बात है कि कर दी एटलीस्ट पुलिस का बयान, कि एसएचओ का कहना है कि ये विवाद जात पात का था ही नहीं। ये विवाद क्योंकि कई बार फुटेज ऐसी देखी गई है, कई वीडियोज़ हैं, कई नॉर्मल चीज़ें ऐसी हैं कि दशकों से लिखा हुआ आप पढ़ सकते हैं कि मंदिर में जाने पे किसी को रोक नहीं थी, कास्ट के हिसाब से किसी के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाता था, लोग आराम से जाते थे आते थे, नॉर्मल अपना प्रेयर करते थे। ये चीज़ उसकी फैमिली ने भी मानी है और ये भी quint की रिपोर्ट में भी आपको देखने को मिलेगा। तो फिर quint ने ऐसा नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश की ही क्यों, और मुझे क्यों लगा कि quint ने नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश की? आप इसका टाइटल पढ़िए, want justice, kin of UP Dalit teen shot dead over temple entry.
मतलब नो क्वेश्चन मार्क, नो ऐसा कि मतलब आदमी डाउट के, मतलब देख के पूरा यकीन हो जाए कि Temple Entry के विवाद की वजह से ही गोली मार दी गई। पुलिस का कहना है कि कुछ लेन देन का मामला था, फैमिली कह रही कि नहीं लेन देन का मामला नहीं था, कुछ और मामला था, आपस की कोई और रंजिश थी। जनरल केस ये निकल के आ रहा है कि कोई और रंजिश थी, टेम्पल में एंट्री की वजह से मारा नहीं जा सकता। लेकिन आप ऐसे कंक्लूजन नहीं निकाल सकते डायरेक्टली कि Temple Entry की वजह से मार दिया। हाँ, ये बात थी जब इकतीस तारीख को या उससे पहले के जो पुराने उसके विवाद रहे होंगे उसके साथ, तो इकतीस तारीख को जब वो मंदिर के पास मिले तो जाने से रोक रोकते वक्त बदतमीजी की होगी, जात वाली गालियाँ दी होंगी, जो कि सरासर गलत है। मैं भी इसके पर्सनल तौर पे, मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि कास्टिज्म, जात पात के भेदभाव, इनसे मैं बेहद खिलाफ हूँ। और इसी का फ़ायदा दो तरह के लोग उठाते हैं। पहले वो जिनको इसका पॉलिटिकल गेन मिलता है, अपॉर्चुनिटी मिलती है अपनी चीज़ों को चमकाने का, जैसे सपा सारा जात पात का गेम करके, मुस्लिम अपीजमेंट करके पावर में रही। और आपको ये फ़ोटो दिख रही है कि समाजवाद का नारा लगा के भाई साहब ने अपना कितना बड़ा महल चमका लिया। जिस जात पात और मुसलमान अपीजमेंट का नारा लेके ये लोग यहाँ से वहाँ तक पहुँच गए, उनका क्या भला हुआ है उत्तर प्रदेश में, ये वही लोग बता सकते हैं जिन्होंने वोट दिया होगा। खैर साहब अब ट्रोल हो रहे हैं तो उन तक बात पहुँची गई होगी। और दूसरे वो लोग जो हैं मुसलमान, वो ऐसा इसलिए करते हैं कि हम Lower cast hindu को, सो कॉल्ड Lower cast, ये मिथ किसी दिन टूटेगा कि कभी सच्चाई थी ही नहीं, ये सिर्फ एक डिवाइड एंड रूल का फॉर्मूला था। आप सोचते हैं ना कि हिंदू मुस्लिम डिवाइड, नहीं, इससे बड़ा डिवीजन था हिंदुओं को हिंदुओं से ही लड़वा देना। कैसे? अब जो दलित वाली बात है, आपने क्यों नहीं नोटिस की कि jai bheem jai bheem नारा आया कहाँ से? मुसलमान तो किसी की जय कर ही नहीं सकते, ये पूरा प्रोपोगंडा बनाया हुआ था, तो jai bheem jai bheem नारा बनवाया। जिस डॉक्टर अंबेडकर को ये लोग बढ़ा चढ़ा के आपको अपीज करने की कोशिश करते हैं, उसी डॉक्टर अंबेडकर ने यह कहा था कि अगर पाकिस्तान बना है तो जितने लोगों ने डिमांड की है उनमें से कोई भी यहाँ रहना नहीं चाहिए मुसलमान। क्यों? अगर इन लोगों को दलितों की इतनी ही चिंता थी तो सी ए ए के तहत पाकिस्तान से और जितने भी इस्लामिक कंट्रीज जो अलाउड हैं उनके जो सिटीजन्स आ रहे हैं हमारे यहाँ, जो शरण लेना चाहते हैं, जिनको सिटीजनशिप चाहिए, मैक्सिमम दलित हैं। इनको क्यों चुल मची हुई है? ये ये कहते हैं सी ए ए में कि नहीं, सी ए ए में मुसलमानों को इंक्लूड करो, लेकिन ये कह रहे हैं कि सी ए ए ही हटा दो, सी ए ए ही रिवोक कर दो, मतलब ख़त्म कर दो इस चीज़ को, ये कानूनी नहीं होना चाहिए। आप टेक्निकलिटी समझिए, ये लोग आपका काट रहे हैं बहुत बुरा वाला। खैर ये जो हुआ पूरी घटना सिरे से अनएक्सेप्टेबल थी। आप कास्ट के बेसिस पे किसी की जान लें, रिलीजन के बेसिस पे किसी की जान लें, चाहे किसी भी बेसिस पे किसी की जान लेना तो वैसे ही गलत है। और जो हमारे यहाँ का cast system है कभी ऐसा था नहीं। आप धीरे धीरे समय लगाइए, अगर मुझे नहीं पता कि कितने जितने लोग इस चीज़ का शिकार बन चुके हैं उनके पास ये फैसिलिटीज़ हैं कि नहीं, वो इंटरनेट पे आके उस इन्वायरमेंट से ज़रा हटें। जो लोग इनको मैनिपुलेट करते हैं वो लोग दूसरी चीज़ें भी देखें, समझें, अपना दिमाग ओपन करके समझें, हर चीज़ को पहले अपने दिमाग में आने दें, फिर खुद एनालाइज करें, तो समझ जाएंगे कि इनको सिर्फ अच्छे से बेवकूफ़ बनाया गया है और इनका इस्तेमाल किया गया है अपने अपने फ़ायदे के लिए। और जिस दिन वो ऐसा समझ जाएंगे वो दिन दूर नहीं है। और इसी बात का खतरा इन लोगों को लग रहा है, जितने लेफ्टिस्ट, कम्युनिस्ट, माओइस्ट, इस्लामिस्ट जितने भी हैं। मैं हर बार ये चीज़ें बीच में इसलिए आता हूँ कि आपके दिमाग में से ये बात नहीं जानी चाहिए कि ये लोग हैं, यही वो पार्टीज़ हैं, पार्टीज़ मतलब पॉलिटिकल पार्टी नहीं, ये वो जिन जिनका मैंने नाम लिया है, यही वो लोग हैं जो दरार पैदा करके लड़वाना चाहते हैं। और जिस दिन आप इनके बीच से हट गए, इनके पास कोई मुद्दा ही नहीं रह जाएगा। खैर वीडियो में इतना ही। मेरा कंक्लूजन सिर्फ इतना बनता है कि गोली मारने का मुद्दा कुछ और था, पुलिस ने बताया कि क्या मुद्दा था, फैमिली ने बताया कि आज तक कोई भेदभाव नहीं हुआ है, आप खुद स्टेटमेंट लिखा हुआ है, आपने देखा होगा। जब परिवार एक्सेप्ट कर रहा कि आज तक नहीं हुआ, तो इस बार होने का कारण ज़रूर कुछ और रहा होगा, वो इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है। कोई भी इसी कंक्लूजन पे आके सिर्फ जात पात के नाम पे डिस्ट्रेस पैदा नहीं कर सकता, ये मेरा कहना है। अब जनता अपना ओपिनियन, कंक्लूजन, जो भी अपना रिव्यू देना चाहती है कमेंट में बता सकती है कि उसको क्या लगता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। कुछ लोगों की मिसकंसेप्शन दूर होनी चाहिए, quint जैसे या फिर तमाम ऐसे जो लेफ्टिस्ट, माओइस्ट, इस्लामिस्ट, जितने भी एजेंडा वाले, प्रोपेगेंडा वाले वेबसाइटें हैं, पत्रकार हैं, जो भी हैं, इनका एक्सपोज होना। आप, मैं नहीं कर रहा, मैं इन पे कुछ डायरेक्ट ब्लेम नहीं कर रहा, बस मैं कह रहा हूँ आप दिमाग में सवाल के साथ इनको सुना करिए और आप हर चीज़ को परखा करिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। jai Hind, Vnade Matram.